बच्चों आगे देखते हैं हम तो किसी कर्व को अगर माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या होगा। यानी कि हमने कुछ ऐसे कर्व देखे कि y equals to x square, ये कर्व देखा और इसकी बात करी तो बच्चों y equals to minus x square कैसा होगा। तो y equals to x square के लिए हमने कुछ लाइंस बनाई थी, लाइक एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को प्लॉट किया था, वाई एक्सिस ने एक्स एक्सिस, और आपका कर्व कुछ ऐसा आ रहा था जिसकी टिप हमारी ज़ीरो ज़ीरो पर थी, ऐसे करके हमारा कर्व था। तो ये बच्चों हमारा y equals to x square हो गया था। तो y equals to minus x square यानी कि यहाँ पर जो भी y की वैल्यू है जो एक्स स्क्वायर की आएगी उसका नेगेटिव टाइम्स है। तो ये बहुत सिंपली क्या हो जाता है कि इसको आप ऐसे फ्लिप कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा फ्लिप हो गया है, यानी कि जो ऊपर था, आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जो एक्स एक्सिस है उसके अबाउट मिरर इमेज, यानी कि अगर कर्व यहाँ है और यहाँ पर मिरर लगा दें तो इसकी इमेज यहाँ दिखेगी, तो y equals to minus x square हो जाएगा। अब इसमें बात आती है जैसे हमने कर्व शिफ्ट किए थे, y equals to minus x square plus one, y equals to minus x square plus one. Next curve हम बनाते हैं y equals to minus x square plus one. तो यहाँ पर भी हमारा वही फॉर्मूला काम करेगा बच्चों कि आपने क्या करना है कि कर्व प्लॉट करना है, तो माइनस एक्स स्क्वायर का कर्व कहीं ना कहीं ये प्लॉट होगा, ऐसा करके आपका कर्व आ गया। तो अब क्या करना है, आप इसको भूल जाओ, इसको ध्यान रखो। अगर प्लस वन करते हैं तो हमारा कर्व कहाँ जाता है, हमारा कर्व ऊपर की तरफ शिफ्ट होता है। तो ये कर्व वन यूनिट ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा और आप देख सकते हैं x इक्वल्स टू ज़ीरो पर ये y की वैल्यू वन आएगी। अगर आप x की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो y की वैल्यू आपको वन आ जाती है। तो ये y axis को इंटरसेक्ट करेगा ज़ीरो कॉमा वन पर, तो ये भी बोल सकते हैं कि इसका वर्टेक्स कहाँ होगा, ज़ीरो कॉमा वन। तो हमारा कर्व ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया। इस तरह से हम इसका कर्व बना सकते हैं। अब हमने y equals to x square देखा, इसके बाद थोड़ा सा अगर कर्व आपसे पूछ लिया जाए कि y equals to x square तो ठीक है, लेकिन अगर y square equals to x का कर्व कैसा हो, तो बच्चों इसको हम कुछ ऐसे भी बोल सकते हैं कि y equals to root x है। ये दोनों कर्व सेम होंगे, बस यहाँ पर ये क्या होगा कि x की ऑलवेज पॉजिटिव वैल्यू होगी। X की वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव होगी क्योंकि y की वैल्यू कुछ भी है। आप इसमें सिर्फ़ x की वैल्यू पॉजिटिव रख सकते हो, क्योंकि जैसे नेगेटिव रखोगे तो नेगेटिव वैल्यू किसी स्क्वायर की वैल्यू नहीं हो सकती है। तो ये सिर्फ़ x positive के लिए डिफाइन होगा। तो आप इसमें देख सकते हैं कि ये कर्व कुछ ऐसे आएगा। X axis और y axis draw कर देंगे हम। और अभी हमने ड्रॉ किया था इस टाइप से, यानी कि ये क्या था, y equals to x square. तो ये y axis के अबाउट इस टाइप से था, ठीक है। ये क्या कर रहा था, x axis को टच करते हुए ऊपर की तरफ़ जा रहा था। तो आपने देखा y की नेगेटिव वैल्यू नहीं थी, हमेशा पॉजिटिव में ही था। तो अब ये थोड़ा सा x और y में शिफ्ट हो जाएगा। तो ये कर्व कैसा बनेगा, y square equals to x, या आप इसको ऐसे भी कॉल कर सकते हो कि आपने x और y axis को थोड़ा सा इंटरचेंज कर दिया है, x equals to y square. तो बच्चों ये कर्व कुछ ऐसा बनता है, ये जो y square के अबाउट बन रहा था, सॉरी y axis के अबाउट बन रहा था, सेम कर्व आपका x axis के अबाउट बन जाएगा। तो यानी कि ये इस कर्व को आप बोल सकते हो y equals to y equals to root x और, और y square equals to x। तो आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे x की वैल्यू बढ़ाते जाओगे, अब इसमें क्या होता है, y equals to root x में आपको एक x की, सॉरी एक x के लिए एक y मिलेगी, लेकिन y square equals to x में आपको एक x के लिए दो y मिलेंगी, क्योंकि y को आप लिखोगे प्लस माइनस रूट x। तो अगर आप y equals to root x plot करोगे तो ये सीधे ऊपर की तरफ आएगा। अगर आपने y square equals to x पूरा प्लॉट किया तो ये कुछ ही ऐसा आएगा, यानी कि ये ऊपर वाला जो है सिर्फ हाफ पार्ट है। तो ये आप देख सकते हैं, नीचे वाला देख सकते हैं y square equals to x में ये दोनों साइड आएंगे। तो बच्चों ये हमने y equals to root x का कर्व बना दिया है। इसके बाद कर्व में अगर आपके पास कुछ ऐसा वेरिएशन देखें, हमने अभी देखा कि y equals to x square plus one, तो इसको क्या होता है, y equals to x square होता है और उसको वन यूनिट पूरा शिफ्ट कर देते हैं। लेकिन बच्चों आपको कर्व कुछ ऐसा दे दिया जाए, कर्व कुछ ऐसा दे दिया जाए कि y equals to x plus one का होल स्क्वायर, x plus one का होल स्क्वायर। तो बच्चों क्या होता है कि आप ना y equals to x square plot plot करेंगे इसमें, Y equals to x square plot करने के बाद ये आपका y equals to x square हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको ये याद रखना है कि अगर x plus one है तो क्या है, x plus one, तो आप ये देखो इस ब्रैकेट को ज़ीरो बनाओगे, तो इस ब्रैकेट को ज़ीरो बनाने के लिए यानी कि x plus one को आप ज़ीरो रखोगे तो x की वैल्यू आएगी माइनस वन, यानी कि y equals to zero कब होगा, जब आपका x equals to minus one है। ठीक है, x equals to minus one से हमें क्या पता चलता है कि आप इस कर्व में देखेंगे कि y zero कहाँ हो रहा है, x equals to zero, तो इस कर्व का ज़ीरो कहाँ हो रहा है, x equals to minus one पर, यानी कि यहाँ माइनस वन कॉमा ज़ीरो। तो आप ये देखेंगे कि इसको आपने वन यूनिट लेफ्ट में शिफ्ट कर देना है, यानी कि आपको कहाँ शिफ्ट कर देना है, माइनस वन कॉमा ज़ीरो। फिर ध्यान दो, यहाँ x plus one था, आपने इस ब्रैकेट को ज़ीरो बनाया, यानी कि x की वैल्यू क्या आई, माइनस वन। X की वैल्यू माइनस वन रखोगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो। तो आपका ये जो वर्टेक्स था, ये वाला पॉइंट था, पहले ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पर आ रहा था, तो इसको लेफ्ट में शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, तो इसको शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा y equals to x plus one का होल स्क्वायर, ये कर्व है। ठीक है बच्चों। अच्छा, इसके बाद अगर किसी ने पूछ लिया कि हमने इसमें से माइनस करना है, यानी कि आगे ये कर्व किसी ने बनाना है y equals to x minus one का होल स्क्वायर, तो इसमें क्या करेंगे, आप ये देखेंगे कि इस ब्रैकेट को ज़ीरो बनाना है, x minus one equals to zero, x की वैल्यू क्या होगी, प्लस वन, और उसी x equals to plus one पर आपकी y की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। तो यहाँ पर अगेन आप कर्व प्लॉट करेंगे, आपको बस जो फंडामेंटल है वो याद रखना है। फंडामेंटल हमारा y equals to x square curve है, ये हमारा फंडामेंटल कर्व है, ये y equals to x square है। अब ये ज़ीरो कहाँ आ जा रहा है, ये ज़ीरो जा रहा है आपका x equals to plus one पर, x equals to plus one पर y की वैल्यू ज़ीरो आ रही है। तो बच्चों इसको क्या शिफ्ट करेंगे, y x equals to plus one, ये हो जाएगा प्लस वन कॉमा ज़ीरो या वन कॉमा ज़ीरो भी कर सकते हैं। तो इस वर्टेक्स को आप कहाँ शिफ्ट कर दोगे, प्लस वन पर। तो ये कर्व आपका कहाँ बन जाएगा, ये कर्व बन जाएगा आपका y equals to, ये कर्व हो जाएगा आपका y equals to x minus one का होल स्क्वायर। इसमें भी प्लस माइनस वन कर सकते हैं, तो क्या होगा, ये कर्व ऊपर शिफ्ट हो जाएगा या ये कर्व नीचे शिफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप परफेक्ट स्क्वायर बना के भी थोड़ा सा कर्व को डील कर सकते हैं।
अब बच्चों आगे हम देखते हैं कुछ स्टैंडर्ड कर्व्स। स्टैंडर्ड कर्व्स जो हमें फिजिक्स में ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि आपका जेईई नीट और इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में, फिजिक्स के सिलेबस में आपको इनकी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हमें ना कई बार दो क्वांटिटीज़ का रिलेशन देखने के लिए कर्व की प्लॉट करना होता है और उसकी ज़रूरत पड़ती है। तो ये कर्व हमें नोन हो तो बड़ी हेल्प हो जाती है। तो जैसे हम सबसे पहले हम जो बेसिक कर्व देखेंगे ट्रिगोनोमेट्रिक कर्व होंगे, वो y equals to sine x, बहुत फंडामेंटल कर्व है और very useful and very frequently used, बहुत ही ज़्यादा यूज होता है। तो इसको अब यहाँ पर हम x को रेडियन में लेंगे, x की वैल्यू डिग्रीज में ना लेके x क्या होगा, x will be in radian, angle को हम रेडियंस में लेंगे और x axis पर ऑब्वियसली हम x plot करने वाले हैं और y axis पर यानी कि y equals to sine x plot करने वाले हैं। तो अपने को पता है x equals to zero, तो यानी कि ये हो जाए y equals to क्या हो जाएगा, साइन ज़ीरो, साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो आती है। तो कहीं ना कहीं x zero पर y zero है और हमारा कर्व यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, हमारा कर्व ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से स्टार्ट होना चाहिए। अब कुछ बुलेट पॉइंट्स देख लेते हैं, क्या है कि आपको पता है x equals to pi by two, x equals to pi by two पर ये आप y equals to one line बना लेते हैं और नीचे आप y equals to minus one line बना, क्योंकि आपके साइन x की वैल्यू प्लस वन और माइनस वन के बीच में होती है, तो आपकी y की वैल्यू प्लस वन और माइनस वन ना ऊपर जाएगी ना नीचे जाएगी, तो यानी कि प्लस वन और माइनस वन के बीच में ही होगी आपकी। तो आपने देखा x equals to pi by two पर, तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगी वन, तो ये कर्व इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करेगा। आप देखोगे कि x equals to pi by four, pi by four यानी कि sine, sine pi by four, तो ये वैल्यू आपको पता है वन बाई रूट, ठीक है। सो आप इसको ऐसे प्लॉट कर सकते हैं, ये कर्व कुछ ऐसे आएगा, ये कर्व कुछ ऐसे। इसके बाद आप देखेंगे कि पाई पर ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, तो यानी कि ये कर्व ऐसे जाके और फिर ऐसे। फिर आप देखेंगे थ्री पाई बाई टू, थ्री पाई बाई टू पर इसकी वैल्यू माइनस वन हो जाती है, यानी कि थ्री पाई बाई टू पर माइनस वन हो जाएगी और टू पाई पर ये वैल्यू अगेन पाई ज़ीरो चली जाती है। यानी कि मैंने x की वैल्यू रख के y की वैल्यू प्लॉट करी है। आप ये देख सकते हैं कि x equals to pi by two पर ये है, थ्री पाई बाई टू पर ये। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव में देखो zero to pi by two में जो यूनिट आ गई बस यही रिपीट होती जाएगी, क्योंकि पाई बाई टू के बाद वो सेम, ये एक बार रोटेशन हो गया, फिर उसके बाद दूसरा रोटेशन, तीसरा रोटेशन, तो फिर से यही वैल्यू रिपीट होंगी। कैसे होंगी? यही वैल्यू रिपीट होती जाएंगी। अगर लेफ्ट साइड में देखें तो लेफ्ट साइड में बस ऐसे रिपीट होती जाएंगी। तो यानी कि अगर मैं माइनस में भी इसको बनाना चाहें तो आप इसको माइनस में भी प्लॉट कर सकते हैं, यानी कि थीटा को आप नेगेटिव लेके भी देख सकते हैं। तो ये value minus pi by two पर माइनस वन आएगी और पाई पर वैल्यू ज़ीरो आएगी। तो ये कुछ ऐसा कर्व आएगा और अगेन ये वाला कर्व ऊपर चला जाएगा। This is minus pi, minus pi by two, minus three pi by two and this is minus two pi. आगे ये कर्व अगर आपने बनाना है तो ये वाली यूनिट बस रिपीट होती जाएगी, यही वाली यूनिट रिपीट होती जाएगी और इन्फिनिटी तक ऐसा ही बनता जाएगा, ये इन्फिनिटी तक। यानी कि y की वैल्यू आप देख सकते हो ऊपर कभी नहीं जा रही है और नीचे कभी नहीं आ रही, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपको साइन कर्व मिल गया। तो इसकी थोड़ी सी आइडिया होना चाहिए कि साइन कर्व क्या है, बाकी इसकी प्रॉपर्टी जब हम डिफरेंशिएशन पढ़ेंगे तो और देखेंगे। दूसरा हम बनाते हैं, नेक्स्ट हमारा जो कर्व होता है वो होता है y equals to cos x। y equals to cos x में अगेन हम प्लॉट करेंगे x axis y axis, और ये हम y equals to plus line one line बना लेते हैं और ये y equals to minus one line, यानी कि ये आपकी x axis है, this is your x axis and this is your y axis, and this is zero comma one, zero comma zero, ये ओरिजिन है और ये ज़ीरो कॉमा माइनस वन। तो आप इस लाइन को देखेंगे ये y equals to minus x है, sorry y equals to minus one line है और ये y equals to plus one.
कॉस एक्स को देखने के लिए पहले x equals to zero डालेंगे तो y equals to cos zero हो जाएगा। और कॉस ज़ीरो की बच्चों आपको वैल्यू पता होती है वन, यानी कि x equals to zero पर y की वैल्यू वन आ रही है। तो पहले ये पॉइंट ड्रॉ कर लेंगे, x equals to zero पर y equals to one, ये पॉइंट कहीं ना कहीं हमारा ग्राफ में आने वाला है। दूसरा आप देखें कि x की वैल्यू आप यहाँ पर प्लॉट कर सकते हैं, मैं यहाँ पर बना देते हैं, आप करना चाहें तो आप यहाँ पर कर सकते हैं, यानी कि this is your x and this is your y। x की वैल्यू पर y की वैल्यू वन है। X को मैं एंगल में रखूंगा यानी कि पाई बाई टू रखूंगा तो cos pi by two की वैल्यू ज़ीरो आ जाती है। अब इसके बाद cos पाई आती है, cos पाई की वैल्यू माइनस वन हो जाती है, cos three pi by two आती है, अगेन ज़ीरो हो जाती है। थ्री पाई बाई टू से टू पाई में अगर टू पाई करें तो टू पाई की वैल्यू cos zero के बराबर वन हो जाएगी। तो ये कुछ पॉइंट्स आएंगे, आप देख सकते हो। Let say this is pi by two और this is pi. तो आप देखेंगे पाई पर वैल्यू माइनस वन हो रही है, यानी कि कॉस हमारा कुछ इस टाइप से जाता है, और ये फिर थ्री पाई बाई टू पर फिर से ज़ीरो हो रही है, तो यानी कि फिर ये लौट के आएगा। और टू पाई पर जो वैल्यू है, टू पाई पर आप देख सकते हैं प्लस वन है, तो ये पॉइंट कंसीडर करेंगे और ये इसको ज्वाइन कर देंगे। तो हमारा कर्व कैसा आ रहा है आप देख सकते हैं। कॉस का कर्व स्टार्ट होता है वन से, यानी कि y equals to one से होता है, फिर पाई बाई टू पर ज़ीरो हो जाता है, फिर ये नेगेटिव होता है, फिर ये ज़ीरो होता है और फिर ये पॉजिटिव होता है। तो आप देख सकते हैं ज़ीरो से पाई बाई टू में, ज़ीरो से पाई बाई टू यानी कि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, तो यहाँ कॉस की वैल्यू पॉजिटिव है। पाई बाई टू यानी कि पाई बाई टू से लेके पाई और थ्री पाई बाई टू, ये सेकेंड क्वाड्रेंट और थर्ड क्वाड्रेंट। तो आप देखेंगे ये सेकेंड क्वाड्रेंट है और ये थर्ड क्वाड्रेंट है, दोनों में इसकी वैल्यू नेगेटिव है। ये ऐसे जाएगी माइनस वन, फिर पाई बाई टू पर आएगी। अब ये आ जाता है आपका फोर्थ क्वाड्रेंट, ये आपके फोर्थ क्वाड्रेंट की वैल्यू है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट आ जाता है। फोर्थ क्वाड्रेंट में अगेन कॉस पॉजिटिव हो जाता है। अगर आपको इसमें नेगेटिव में बनाना हुआ, नेगेटिव में आप अगेन ऐसे ही बनाएंगे, माइनस पाई बाई टू की वैल्यू लेंगे, माइनस पाई बाई टू पर ये वैल्यू ज़ीरो आ जाती है और आप माइनस पाई पे, पाई पर वैल्यू कितनी आ रही है? पाई पर वैल्यू माइनस वन आ रही है, माइनस पाई पर भी वैल्यू माइनस वन ही आती है। तो आप इस पॉइंट को कंसीडर करते हुए इसको आप ऐसे बना दें। कॉन्टिन्यूस कर्व होगा, ये ऐसे होगा, फिर ये कुछ ऐसे नीचे जाएगा, स्मूथ कर्व बनने वाला है, और ये माइनस टू पाई पर वैल्यू हो जाती है, and this is minus three pi two. तो कॉस कर्व जैसा पॉजिटिव में है वैसा ही नेगेटिव में होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। पाई बाई टू पर और माइनस पाई बाई टू पर सेम वैल्यू रहती है, पाई पर और माइनस पाई पर सेम वैल्यू रहती है। यानी कि x की वैल्यू या पॉजिटिव हो या x की वैल्यू नेगेटिव हो, साइन दोनों में सेम वैल्यू देगा। आप ये देख सकते हैं कि अगर इसको मिरर मान लें तो इस वाले की इमेज होगी, तो कैसा फंक्शन है, इसकी इमेज आ जाएगी। ये आप देख सकते हो इसकी इमेज है। अगर पाई बाई टू से और फर्दर आपने बनाना है तो यही यूनिट को रिपीट करते जाएँगे। आप ये यूनिट को लेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ऐसे इन्फिनिटी तक जा सकती है, माइनस इन्फिनिटी पर भी जा सकती है। तो इस टाइप से हम कॉस का कर्व बना लेंगे। काफी क्रूशियल है कॉस कर्व और साइन कर्व, ट्रिग्नोमेट्रिक कर्व आने चाहिए। इसके बाद कर्व देखते हैं हम y equals to log x to the base e। Log x to the base e का जो कर्व है, पहली बात यहाँ पर जो x है log x, ये हमने ओरिजिन बनाया है, ये हमारा हो गया ओरिजिन, ये x axis, ये y axis, और हम बात कर रहे थे x की। यहाँ पर जो x है हमारा, ये x ना पॉजिटिव होना चाहिए, ऑलवेज पॉजिटिव, क्योंकि नेगेटिव नंबर का लॉगरिथम डिफाइन नहीं होता है। तो बच्चों ये कुछ कर्व इस टाइप से आता है, मैं आपको बताता हूं कि अगर x की वैल्यू वन है तो y की वैल्यू ज़ीरो आएगी, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू ज़ीरो, तो ये कहीं यहां से वन कॉमा ज़ीरो से क्रॉस करेगा। और आपको मैं बताता हूं कि जब आपका बेस वन से ज़्यादा है तो ये कुछ कर्व इस टाइप से जाता है, यानी कि वन कॉमा ज़ीरो से आप इस नंबर को बहुत छोटा कर दोगे, it will tends to zero, बहुत छोटा, ज़ीरो नहीं कर रहे हैं, बहुत छोटा, तो ये नंबर नेगेटिव हो जाएगा। यानी कि if your x is, आप यहाँ पर मार्क कर लें, यहाँ ऑब्जर्वेशन क्या है, x अगर लेस देन वन है तो आपका log x to the base e यानी कि y आपका नेगेटिव होगा। आप देख पा रहे, x, x one और ज़ीरो के बीच में आपका y negative है। और दूसरी पॉइंट देखने वाली है कि आपकी अगर x ग्रेटर देन वन है तो आपकी y पॉजिटिव आई, यानी कि x अगर आपकी फ्रैक्शन है वन से छोटा है तो y की वैल्यू आपकी log log x to the base e आपका नेगेटिव हो, और अगर x की वैल्यू वन से ज़्यादा है तो log x to the base e positive होगा। तो इस तरह से इस कर्व को पता होना चाहिए। अगर किसी ने आपसे ये पूछ लिया log x to the base e, यानी कि log in fact log one by x to the base e, तो आप इसको क्या करेंगे, आप इसको करेंगे ये कन्वर्ट हो जाएगा log की प्रॉपर्टी से log x to the base e minus times, यानी कि x की पावर माइनस वन करेंगे और उसको बाहर ले आएँगे। तो ये क्या हो गया, this is minus times log x to the base e। बस जो कर्व हमने ऊपर बनाया है उसको माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देख लेते हैं एक बार कैसे होगा। नेक्स्ट कर्व अगर हम देखें कि y equals to log one by x to the base e, तो बच्चों अगेन पॉजिटिव के लिए ही बनाएँगे, x positive होना चाहिए। मैं आप इसमें x must be positive, x positive के लिए बात करेंगे, log नेगेटिव नंबर्स के लिए डिफाइन नहीं होता। तो यहाँ पर अगर आप इसको log की प्रॉपर्टी करेंगे तो ये हो जाएगा log x की पावर माइनस वन होगी और वो बाहर आ जाएगी, तो ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा। तो एक्चुअली आपको ये कर्व बनाना है। तो कर्व प्लॉट करने के लिए आप क्या करेंगे, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना देंगे। तो अभी आपने जो कर्व बनाया था ये कुछ ऐसे बनाया था, ये था y equals to log x to the base e और इसको natural log l n x भी बोल देते। अब इसका माइनस बनाना है। माइनस बनाने के लिए बच्चों क्या करते हो आप, इन्वर्ट कर देते हो, नीचे वाले को ऊपर, ऊपर वाले को नीचे। तो ये कर्व हमारा कुछ ऐसे आने वाला है, यानी कि ये इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट। तो ये कर्व हमारा x equals to one पर y equals to zero होता है। तो आप देखेंगे ये कर्व हमारा कुछ ऐसे आने वाला है। माइनस से मल्टीप्लाई करने का मतलब है आपने बस इन्वर्ट कर देना है, नीचे वाले पार्ट को ऊपर भेज देना है, जो नेगेटिव है उसको पॉजिटिव कर देना है और पॉजिटिव को नेगेटिव कर देना है। आपको मैं एक थोड़ा सा रफ आइडिया दे देता हूं कि पहले हमारा कर्व कैसा था। तो पहले हमारा कर्व कुछ ऐसे था, और अब कर्व ये हो गया है। तो ये वाला कर्व हमारा था y equals to log x to the base e और इसको हम बोल सकते हैं y equals to minus log x to the base e और you can also say that this is y equals to log 1 by x to the base e. तो बच्चों ऐसे नेचर देख लेंगे, दोनों पॉजिटिव होने चाहिए। तो log x और log 1 by x की वैल्यू हमें थोड़ी सी आइडिया हो जानी चाहिए, ठीक है। इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कर्व है केमिस्ट्री के लिए भी और फिजिक्स के लिए भी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये होता है y equals to one by x और कुछ y equals to some constant by x, और इसको इस टाइप से भी लिखते हैं y into x equals to c, यानी कि सम कांस्टेंट। इसको बच्चों इसके पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं, फिर इसके देखेंगे कि इसके ग्राफ को कैसे हो। अच्छा बच्चों, आप देखोगे कि अगर ये c positive है, आप कंडीशन लेंगे, अगर ये c positive है, c is positive, कुछ पॉजिटिव नंबर है, तो आप देखेंगे c क्या है, product of x and y। तो x अगर पॉजिटिव होगा तो y भी कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, ये केस। और सेकंड में अगर x negative होगा तो y भी कैसा होगा, नेगेटिव होगा, तभी तो उनका प्रोडक्ट पॉजिटिव बनेगा। तो ये कर्व हमारा दो जगह बनता है, एक x positive, x positive और y positive में, x negative और y negative. तो ये कर्व बच्चों कुछ ऐसा आता है, ये कर्व कुछ ऐसा आएगा, यानी कि ये अगर x infinity जाओगे आप, आप अगर x में इंफिनिटी जाओगे तो y की वैल्यू जीरो होती जाएगी, और यहाँ x की वैल्यू जीरो की तरफ जाओगे तो y की वैल्यू इंफिनिटी, यानी कि ये y axis और x axis को बहुत दूर यानी कि इंफिनिटी पे जाके टच करने वाला बनेगा। अब ये तो इसका एक पार्ट हो गया, और दूसरा पार्ट कहीं इसी टाइप का इधर भी आएगा, सेम बिल्कुल, क्योंकि जब y की वैल्यू नेगेटिव होगी तो x की वैल्यू भी नेगेटिव होगी। This is minus x and this is minus y. तो ये y equals to, ठीक है, तो आप देख सकते हैं y equals to x equals to c। आप ये देखेंगे कि इसको एक तरह से और देख सकते हैं कि अगर y equals to x line बनाए Y equals to x line ये आपकी कैसी है, y equals to x line, ठीक है। तो ये यहाँ के मिरर इमेज होगा, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर अगर आपने x की वैल्यू ली, जो y की वैल्यू आई है, तो यहाँ पर आपने जो y की वैल्यू ली और x की वैल्यू, ठीक है ना, इंटरचेंज हो जाएँगी। सपोज करो ये पॉइंट आप कुछ बना देते हो one, this point is some, मैं ऐसे ही आर्बिट ले रहा हूँ वन कॉमा टू, ठीक है, तो इसको ले लेते हैं, this is one comma two, तो ये पॉइंट होगा टू कॉमा वन। तो यानी कि कोई भी अगर पॉइंट लाई कर रहा है यहाँ पर x one comma y one, ठीक है, तो यहाँ पर y one comma x one point भी लाई करेगा, यानी कि वन कॉमा टू भी है तो टू कॉमा वन भी इस पॉइंट पर होगा। इसकी फर्दर डिटेल में नहीं जाते हैं, बस हम नेचर देख लेते हैं कि कैसा होगा। और बच्चों इसको बोलते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। अब ये हाइपरबोला क्या होता है, मैथ्स वाले बच्चे पढ़ेंगे, लेकिन जो मैथ्स नहीं है जिन बच्चों के पास वो इसको याद कर लेंगे, बस इसको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोलते हैं बस। तो ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट कर्व होता है, कई बार आपको केमिस्ट्री में भी मिल जाएगा और फिजिक्स में तो ये आता ही आता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो कर्व आता हमारा आता है, नेक्स्ट कर्व हम देख लेते हैं। एक्सपोनेंशियल कर्व बनाएँगे, y equals to, y equals to e की power x, y equals to e की पावर x curve कैसे बनेगा? यहां पर आप देखेंगे, देखो सबसे पहले देखते हैं कि x equals to zero पर क्या है। X equals to zero पर आप देखेंगे कि e की पावर जीरो यानी कि वन हो जाएगी, तो y की वैल्यू आपको मिलेगी one. Okay, x equals to zero पर y की वैल्यू वन है तो ये कहीं यहां से जाता है, जीरो कॉमा वन से पास होता है। वैसे देखना होता है कि अगर हमारे पास x की कुछ नेगेटिव वैल्यू है, x अगर नेगेटिव है, लेट से e की पावर माइनस एक्स है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं e की पावर वन अपॉन e की पावर x। तो बच्चों जैसे ही x, x tends to minus infinity होता है, x tends to minus infinity का मतलब होता है कि x एक बहुत बड़ा नंबर है और नेगेटिव है, और कैसा है, नेगेटिव है। तो x को अभी नेगेटिव को आप भूल जाओ, तो ये क्या होता है कि ये e की पावर x और x tends to minus infinity पे ये बहुत बड़ा नंबर होता है, लेकिन ये वन अपॉन ई की पावर x ये बहुत बड़ा नंबर आता है, क्योंकि नेगेटिव था और इसका हम मॉडुलस लेते हैं। तो आप इसको ज़्यादा डिटेल में ना जाते हुए आप ये देखो कि अगर माइनस इन्फिनिटी होगा तो y की वैल्यू ज़ीरो को टेंड करती है, y की वैल्यू ज़ीरो की तरफ़ जाती है। और x अगर पॉजिटिव इन्फिनिटी होगा तो y की वैल्यू इन्फिनिटी की तरफ़ जाती है कि x को अगर हमने बहुत बड़ा नंबर ले लिया तो e की पावर x भी बहुत बड़ा नंबर होगा। तो x को हमने बहुत छोटा नंबर ले लिया, ज़ीरो ले लिया, ज़ीरो ले लिया तो y की वैल्यू वन आएगी। लेकिन अगर आपने x को नेगेटिव ले लिया तो वो वैल्यू कुछ ऐसे रिफ्लेक्ट होगी, यानी कि x का मॉडुलस वन अपॉन ई की पावर x। ये नंबर बड़ा होता जाएगा, जैसे ही नेगेटिव लेंगे तो वन अपॉन होता जाएगा, तो ये नंबर कैसा है, ज़ीरो को टेंड करेगा। तो इसका कर्व का देख लेते हैं, डिटेल में हम बहुत ज़्यादा नहीं जाते हैं। ये कर्व कुछ ऐसे बनता है, ये कर्व कुछ ऐसे बनता है, यानी कि ये टच करने की कोशिश करता है ये इन्फिनिटी पर और ये ऊपर की तरफ जाता है, और इस कर्व को आप नाम दे देंगे e की पावर x। अब बच्चों किसी ने आपसे पूछा कि e की पावर माइनस एक्स, मैं यहां पर दूसरा कर्व भी बना देता हूं, y equals to minus times e की पावर x। तो ये प्रैक्टिस के लिए आप इसी कर्व में बनाएंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि किसी कर्व को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो कैसे बनाते हैं। नेक्स्ट कर्व की बात करते हैं हम। नेक्स्ट कर्व भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, y equals to e की पावर माइनस एक्स। अब हमने पूरे में यहां पर मल्टीप्लाई नहीं किया माइनस, लेकिन हमने x को नेगेटिव कर दिया, यानी कि जो कर्व हमारा इस टाइप से आ रहा था, ये हमारी y axis और ये हमारी x axis. तो अभी आप देख सकते हैं कि कर्व हमारा कुछ इस टाइप से था। अब हमने क्या किया कि x को नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि जो वैल्यू x की नेगेटिव है वो पॉजिटिव हो जाएंगी और जो वैल्यू x की पॉजिटिव है वो नेगेटिव हो जाएंगी। तो यानी कि ये y equals to ई की पावर x में जो ये पॉजिटिव के लिए आ रही थी वो नेगेटिव के लिए आएगी। यानी कि आप ये देखो कि y equals to ई की पावर x, अगर x equals to one लें तो y की वैल्यू e आएगी। दूसरा आपने क्या देखा, y equals to ई की पावर माइनस, तो यहां पर x equals to one लें तो y equals to क्या आएगा, e की पावर माइनस वन। लेकिन यहां पर आप x equals to minus one लेते हैं तो y की वैल्यू e आएगी। तो यानी कि इस कर्व में जो वैल्यू नेगेटिव के लिए आ रही है, हमारे आने वाले कर्व में वो पॉजिटिव के लिए आएगी।
और इसमें जो पॉजिटिव के लिए आ रही है आने वाले कर्व में वो नेगेटिव के लिए आएगी। तो मैं कर्व का नेचर बताता हूँ, कुछ एस टाइप से होगा। ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे इस पॉइंट पर, this is zero comma one. तो आप देख रहे हैं ये नेगेटिव वाली वैल्यू इधर शिफ्ट हो गई, मतलब आपने वाई एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज ले लिया, ठीक है। सो जो x की नेगेटिव वैल्यू के लिए आ रहा था पहले, अब वो x की पॉजिटिव वैल्यू के लिए आएगा, क्योंकि आपने x को नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर दिया। और जो x की पॉजिटिव वैल्यू के लिए आ रहा था अब वो x की नेगेटिव वैल्यू के लिए आएगा। तो ये ऐसे करके चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब बच्चों इसको अगर मैं नेगेटिव से मल्टीप्लाई करूं, इसको अगर नेगेटिव से मल्टीप्लाई करूं, अगर मैं आपको कर्व दे देता हूं, यानी कि आपको अब मैं कर्व देने वाला हूं y equals to minus times e की पावर माइनस एक्स, यानी कि ये कर्व है आपका y equals to, इसको लिख देते हैं, this is y equals to e की power minus x and this is y equals to e की पावर x। अगर इस कर्व को आपने नेगेटिव से मल्टीप्लाई किया तो नेगेटिव का मतलब है यहां ये y equals to minus times e की पावर माइनस एक्स, ये मल्टीप्लाई, तो ऑब्वियसली क्या होगा कि ये इन्वर्ट हो जाता है। आपने अगर पूरे कर्व में माइनस लगाया तो y की पॉजिटिव वैल्यू नेगेटिव हो जाएंगी और नेगेटिव वैल्यू पॉजिटिव। आप देख सकते हो यहां पर y की सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू है, नेगेटिव तो है नहीं, तो इसको अगर माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये टाइप से हो जाता है, इस टाइप से कर्व मिलता है, ठीक है। तो इस कर्व को भी देख लेते हैं, y equals to minus times e की पावर माइनस एक्स, ये कर्व बनाना है। ये कर्व बनाने के लिए हम again we will plot x axis and y axis. This is your x axis, this is your x axis and this is your y axis. तो कर्व प्लॉटिंग में हमने क्या बोला, माइनस टाइम्स ई की पावर माइनस, यानी कि x इक्वल्स टू जीरो पर, x इक्वल्स टू जीरो पर e की पावर जीरो और उसका भी माइनस, माइनस वन, तो ये क्या आ जाएगा माइनस वन। तो ये जीरो कॉमा माइनस वन से पास करेगी, x इक्वल्स टू जीरो पर y की वैल्यू माइनस वन, तो आपका ये पॉइंट ऑब्वियसली ये बन जाएगा जीरो कॉमा माइनस वन, तो ये वैल्यू यहां से पास करती है, ठीक है। तो एक्चुअली अभी आपने देखा था कर्व ऐसा बना था, ये था y इक्वल्स टू ई की पावर माइनस एक्स। अगर इसमें माइनस से मल्टीप्लाई करें तो ये कर्व बस क्या होगा, मिरर इमेज आ जाएगा y axis के। आपने अगर पूरे से मल्टीप्लाई किया है तो आपने कुछ ऐसा कर्व आ जाएगा, ये आता है e की पावर माइनस एक्स।
इस कर्व को आपने याद रखना है, ठीक है बच्चों। अब एक और वेरिएशन इसमें करते हैं, एक और वेरिएशन हम करते हैं कि अगर आपके पास कर्व की वैल्यू, आपको कर्व ऐसा दिया हुआ है माइनस टाइम्स ई की पावर माइनस एक्स और इसमें प्लस वन कर दें, प्लस वन कर दें तो कैसा बनेगा ये कर्व? आ, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया और ये आपका वाई एक्सिस। तो बच्चों अभी कर्व हमारा ऐसे आने वाला था, अभी जो कर्व आ रहा था हमारा ऐसे आ रहा था और ये जो कट कर रहा था वो इस वैल्यू पर कट कर रहा था। आपने ये वैल्यू देखी, this was zero comma minus, ये कर्व है y equals to minus times e की पावर माइनस एक्स। आपने ये देखना है माइनस टाइम्स ई की पावर माइनस एक्स। अगर इस कर्व में एक प्लस वन कर दें तो बच्चों क्या होगा, आप सोच के देखो, वीडियो को पॉज करो, आप सोच के देखो प्लस वन क्या कर दें। हमने काफी प्रैक्टिस कर लिया, तो बच्चों आपने सोच लिया, तो आप देखो सोचने के बाद आपने क्या सोचा होगा, बिल्कुल सही सोचा। आपने क्या सोचा, इसको एक यूनिट ऊपर शिफ्ट कर देंगे, प्लस वन किया है तो ये माइनस वन की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो ये कर्व कुछ इस टाइप से जाएगा, थोड़ा सा इसका यानी कि इसके पैरेलल शिफ्ट हो जाएगा और ये कर्व कुछ ऐसे जाने वाला है। तो आप देख सकते हैं ये कर्व कुछ ऐसे जाएगा और इसको हम लिख सकते हैं y equals to, इस कर्व को आप ऐसे भी लिख सकते हो y equals to one minus e की पावर माइनस एक्स।
ये कर्व का नेचर ऐसा होता है। ये कर्व हमें ट्वेल्थ क्लास में थोड़ा सा यूज में आएगा। तो इस तरह से हमने काफ़ी वेरिएशन देख ली, लॉग के वेरिएशन देख ली, साइन का वेरिएशन देख लिया, कॉस का वेरिएशन देख लिया। मतलब ओवरऑल हमने काफ़ी कर्व्स हमारे जो यूज होने वाले हैं वो सारे कवर कर लिए। फर्दर कोई भी स्पेसिफिक कर्व होएगा और वो हमें यूज होगा तो हम एट ए that point हम आपको समझा देंगे और बता देंगे। तो यहाँ पर हमारी कर्व वाली जर्नी एंड होती है।